हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे Jio Financial Services Ltd से रिलेटेड। तो इस कंपनी के बारे में बात करते हैं, देखते हैं कि क्या ये कंपनी करती है, इसके चार्ट क्या कह रहे हैं उससे रिलेटेड बातें करेंगे, क्या शेयर को ले लेना चाहिए, क्या बेच देना चाहिए, किसके पास है तो क्या करना चाहिए, उस सब चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि चीज़ें समझ में आए। बट उससे पहले वीडियो में आगे बढ़े और जाने ये सब कुछ कि कब भागेगा, कब गिरेगा, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या रिस्क मैनेजमेंट रहेगी, उस सब चीज़ से रिलेटेड लास्ट तक आपको सब पता चल जाएगी। तो सबसे पहले तो लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। I am Smallcap Investor हो और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो वीडियोस बनाई जाती है, ठीक है, और यहाँ पर आपको बताया जाता है कि शेयर किस तरीके से है, क्या काम करते हैं। और यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven हमारे नंबर है। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, कैसे शेयर काम करता हुआ नजर आता है, वो सब चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करते हैं। बीस हजार रुपये का कोर्स है, किसी को सीखना है, इंटरेस्टेड है और स्टॉक मार्केट में आगे बढ़ना चाहता है तो बिना सीखे अगर आगे बढ़ोगे ना तो मुझे नहीं लगता कि आपको जब बढ़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक बार सीख लेना सबसे अच्छा रहता है। एक क्रैश कोर्स होता है ना, उस तरीके का एक क्रैश कोर्स हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पर मार्केट में एक्सपीरियंस सीख, अ, अ, फिर मार्केट जो सिखाती है वो आपको एड ऑन करके जाती है। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ में आप यहाँ पर हमारे WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहाँ पर अलग-अलग स्टॉक्स आपके लिए दिए जाते हैं और फिर चीज़ें आपके साथ चीज़ें चलती है। जैसे यहाँ पर अपने रिसर्च स्टॉक है सारे मोस्टली बताए जाते हैं। बाइंग सेलिंग की वहाँ पर भी कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अगर किसी को साथ में काम करना है इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकता है, साथ में यहाँ पर काम कर सकता है, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स यहाँ पर बताता हुआ नजर आऊंगा, कब लेना है, कब बेचना है और किस तरीके से उन स्टॉक्स में कितने टाइम में पैसा, कितना पैसा बन जाएगा, वो सब चीजें हम यहाँ पर बात करते हुए नजर आते हैं। अंडर वैल्यू स्टॉक में सही टाइम पे एंट्री और आराम से अच्छे रिटर्न मिलने पर एग्जिट, ठीक है। स्विंग ट्रेड, मिड टर्म दोनों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो Jio Financial Services, तो अभी IPO आया जैसे कि आपको पता ही है। तो Jio Financial Services non deposit taking NBFC है, ठीक है, registered with the Reserve Bank of India RBI के through. Companies holding company and will operate its financial services business through its consumer facing subsidiary namely Jio Financial Limited से रिलेटेड ये इनका नाम है, ठीक है। और अगर बात करें Jio Financial Insurance Limited, Jio Payment Solution, ये सारे के सारे इसी के कहीं ना कहीं पार्ट है।
अब बात करते हैं यहाँ पर बिजनेस मॉडल तो आपको आ, समझ में आ गया, नॉन एनबीएफसी है सिंपली, ठीक है। और मार्केट कैप देखोगे तो एक लाख छियालीस हजार चार सौ बत्तीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। तो इसे मैं लार्ज कैप की कैटेगरी में ही रखूंगा और if I am not wrong ये निफ्टी फिफ्टी में ऐसा शेयर है जो निफ्टी फिफ्टी में डायरेक्ट ही यहाँ पर इंक्लूजन होता हुआ नजर आया था। पीई की बात करें तो बड़ा अच्छा पीई नजर आता है, 5825 का यहाँ पर पीई है। इंडस्ट्री का पीई 23 का है तो बड़ा महंगा है, इस चीज को याद रखिएगा। आरओसी आरओई खास नहीं है, डेट फ्री शेयर है, प्लेजिंग कुछ है नहीं, ठीक है। 278 का भी फिलहाल में हाई बनाया है। और अगर आप यहाँ पर चार्ट देखोगे तो चार्ट यहाँ पर है ही नहीं, ठीक है। जब यहाँ पर चार्ट नहीं है, ठीक है, यहाँ पर अभी तक कंपनी केवल लिस्ट हुई है और आप केवल जियो का और रिलायंस का नाम यहाँ पर सुन सुन के सुन सुन के अगर किसी पर्टिकुलर शेयर को यहाँ पर ले रहे हो तो कहीं ना कहीं ये गलती है। चीजों को पहले सीखना है। और जब IPO स्टॉक्स आते हैं ना, IPO स्टॉक्स को हमेशा अलग तरीके से ट्रेड किया जाता है, इनको ट्रेड करने का तरीका ही अलग है, याद रखिए। जियो, Jio Financial हो या फिर कोई भी एबीसीडी शेयर हो, उनको ट्रेड करने का तरीका हमेशा अलग रहता है नॉर्मल शेयर को ट्रेड करने से, ठीक है ना। तो वो आपको सीखना होगा और वो मैं अपनी क्लासेस में सिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड किया जाता है। तो यहाँ पर हम बात करें इस शेयर की तो ऑलरेडी यहाँ पर देखिए रिजल्ट रिजल्ट तो यहाँ पर क्या होंगे, ठीक है, क्योंकि अभी शेयर यहाँ पर लिस्ट हुआ है, ठीक है। इस, एक बार इसके रिजल्ट आने दो, थोड़ा सा तसल्ली और थोड़ा सा पेशेंस रखने दो, फिर उसके बाद यहाँ पर शेयर को लोगे तो शायद आपको प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। आपको समझ में आएगा कि कंपनी सही में यहाँ पर प्रॉफिट दिखा रही है, लॉस दिखा रही है, या कंपनी यहाँ पर ट्रस्टेबल है या नहीं है, पूरा एक आइडिया आएगा। तो उसके बाद ले लोगे तो शायद महंगा भी ले लो, अभी शेयर चल रहा है दो सौ इकतीस रुपए पे और शायद तीन सौ रुपए या चार सौ रुपए भी ले लोगे ना, अच्छी चीज हमेशा ऊपर ही भागेगी, बेकार चीज होगी तो फिर वो आप कितना भी यहाँ पर पहले ले लो या बाद में ले लो, फिर वो गिरती हुई नजर आएगी। तो इस चीज को थोड़ा सा आपको समझना होगा। एग्रेसिवली किसी भी चीज के पीछे भागना, Jio Financial Services ही आपके पैसे नहीं बना के देगी, आपके पैसे बनाने के लिए और भी थाउजेंड्स ऑफ कंपनी यहाँ पर लिस्टेड है, वो यहाँ पर पैसा बनाएगी। यहाँ पर हम देखें तो कभी नेगेटिव कभी पॉजिटिव, ठीक है। यहाँ पर सेल्स किस तरीके से आ रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर एक इस साल को छोड़ के बाकी सब साल प्रॉफिटेबल रही है, बट प्रॉफिटेबल भी यहाँ पर रोलर कोस्टर राइड की तरह ही यहाँ पर दिखाई दे रही है। रिजर्व्स है कंपनी के पास, डेट फ्री शेयर है, उन्नीस हजार करोड़ का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, कैश भी है पांच हजार करोड़ रुपए का। तो बैलेंस शीट वगैरह यहाँ पर ठीक है, बट एक बार रिजल्ट आ जाए तब यहाँ पर समझ में आएगा कि एग्जैक्टली है क्या शेयर क्या है। 25 अगस्त को मोतीलाल ओसवाल म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन करोड़ बहत्तर हजार बहत्तर लाख शेयर दो सौ तीन रुपए के भाव पे यहाँ पर बाई किए थे, और जिसकी वजह से आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर देखिए ये क्या है, 25 अगस्त को। तो 25 अगस्त की अगर हम बात करें तो देखिए ये 25 अगस्त को बाई किया था, इस वजह से एक पंप आता हुआ दिखाई दिया और चीजें क्या हुई, उसके बाद एक टॉप बनाया, चीजें यहाँ पर निकलती हुई नजर आई है। अब क्या करना है, चार्ट क्या कह रहा है, कब लेना है कब बेचना है, उससे रिलेटेड मैं बातें करूंगा, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, नंबरों को नोट कर सकते हो, कोर्स कर सकते हो, WhatsApp group में ऐड हो सकते हो, किसी को साथ में यहाँ पर काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, चार लाख पाँच लाख पचास लाख एक करोड़, कॉन्टैक्ट करिए। कोशिश की जाएगी कि आपके पोर्टफोलियो को अच्छा खासे लेवल पे, जैसे दूसरे मेरे क्लाइंट्स यहाँ पर लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा कमा रहे हैं। लॉन्ग टर्म का मतलब पाँच दस साल की बात नहीं कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म का मतलब छः महीने, एक साल, दो साल में अच्छा पैसा कमा रहे हैं। सेम आपके लिए मैं यहाँ पर काम कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, शेयर की बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखिए एक गिरावट हुई, गिरावट के बाद यहाँ पर मोतीलाल ओसवाल ने अच्छा खासा यहाँ पर पैसे लगाए, शेयर में एक पंप होता हुआ नजर आया, दोबारा गिरता हुआ नजर आया। क्या अच्छा साइन है क्या बुरा साइन है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर शेयर को अगर किसी को लेना है, ठीक है, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, उसके हिसाब से आप यहाँ पर देख लीजिएगा। ये शेयर यहाँ से निकले तो आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस को हमेशा फॉलो करना है। न्यू स्टॉक है, पता नहीं यहाँ से नीचे जाते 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 ये सौ रुपये पे आ जाए और आपका पैसा पचास परसेंट ही रह जाए, तो इसलिए यहाँ पर निकाल देना अच्छा है इंस्टेड ऑफ सौ रुपये निकालोगे। तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइएगा। यहाँ पर अब मैं बता देता हूँ फिर भी दो सौ चौबीस रुपये, दो सौ बीस रुपये का मान के चलिए एक स्टॉप लॉस है। एंट्री कब करनी है? एंट्री करनी है जब ये शेयर दो सौ बत्तीस रुपये से ऊपर निकल जाए, ठीक है, यहाँ पर आप एंट्री कर लीजिए। बट अगर अच्छे से एंट्री करनी है और पैसा कमाना है और सीरियस वे में पैसा कमाना है तो एंट्री बताता हूँ कहाँ पर होगी। एंट्री होगी इसकी दो सौ बासठ रुपये के ऊपर, ठीक है, दो सौ पैंसठ रुपये, दो सौ सत्तर रुपये के आसपास यहाँ पर इसकी एंट्री होगी और दस रुपये के आसपास का इसका होगा स्टॉप लॉस, ठीक है, जिसका मतलब हो गया कि आप कितनी रिस्क ले रहे हो, आप ले रहे हो मुश्किल से चार परसेंट की रिस्क। तो चार परसेंट की रिस्क लोगे और फिर उसके बाद मैदान खाली है, और कैसा मैदान खाली है, ये मैदान खाली है, ठीक है ना। फिर ये कितना भी जा सकता है। फिर बीच बीच में यहाँ पर on the basis of technical देखने होंगे, on the basis of experience देखना होगा, फिर आपको यहाँ पर पता चलेगा कि एग्जैक्टली इस शेयर में करना क्या है, ठीक है ना। तो जिन्हें जल्दी है, जिन्हें जल्दी है वो तो यहाँ पर निकल ही जाएंगे, ठीक है ना। जिन्हें रोड पे भी लिखा जाता है जिन्हें जल्दी है फिर वो निकल जाते हैं। तो जल्दबाजी मत करिए, पेशेंस रखिए। बहुत सारे शेयर हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देखोगे ना कितने सारे शेयरों की वीडियोस बना रखी है, जाके देखो, इनके बारे में पढ़ो, सीखो तो आपको समझ में आएगा। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, इन नंबरों को नोट करिए। ज़्यादा कुछ बताने के लिए था नहीं तो ज़्यादा क्या बताता, बट स्टिल आपको मेरी बातों से समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली करना क्या है और किस तरीके से यहाँ पर आपको आ, काम करना होता है। ऐसा नहीं कि कोई शेयर आया, किसी ब्रांडेड कंपनी का शेयर आया और टूट पड़े, ठीक है। टूट पड़ोगे तो बाई चांस अच्छे रिटर्न बन जाए वो तुक्का होगा क्योंकि आपने कुछ रिसर्च नहीं करी, ठीक है, और बाई चांस नीचे आ गया तो भी आपके रिटर्न गए, तो दोनों साइड के फिर वहां पर खुले रहते हैं। अप साइड भी बन गई तो अच्छे बढ़िया है, बेकार बन गए तो नीचे आ गए। बट एक अच्छा ट्रेडर, एक अच्छा इन्वेस्टर वही है जो कि चीजों को ध्यान से समझ के यहाँ पर काम करे। ऐसा नहीं कि ये शेयर आ गया तो इसमें ले लिया, वो शेयर आ गया तो वो गिर गया, ये गिर रहा है तो इसे बेच दिया, ये भाग रहा है तो उसे ले लिया, और किसी भी ऐरे गहरे भाव पे यहाँ पर चीजों को यहाँ पर खरीद लिया। पेशेंस और अच्छे शेयरों में पेशेंस, वहां पर पैसा बनता है। ऐसा नहीं कि आपने कुछ भी ले लिया और फिर आप पेशेंस दिखा रहे हो और 10 साल तक चीजें नीचे आ रही है। पेशेंस का मतलब है आपने देख रखा है, एक रिस्क को मैनेज कर रखा है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो के हिसाब से लिया है, रिस्क मैनेजमेंट का इसे यहाँ पर चीजों को लिया है, ठीक है, उस तब पैसा बनता है। पैसा यहाँ पर जाता भी है, पैसा यहाँ पर आता भी है, ठीक है ना। पैसा हमेशा बनेगा ही बनेगा, किसी का नहीं बनता। अच्छे अच्छे बड़े बड़े लोग यहाँ पर करोड़ों में लॉस करते हैं और करोड़ों में ही यहाँ पर प्रॉफिट भी आता है। सेम आपका पोर्टफोलियो जिस हिसाब से है उस हिसाब से आपको 2000, 5000, 50,000, 1 लाख, 2 लाख उस तरीके से यहाँ पर लॉस भी होगा, और जब प्रॉफिट आएगा तो उसी तरीके से मल्टीप्लाई में एक, अम, 5000, 10,000, 50,000, 1 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ इस तरीके का प्रॉफिट भी आएगा on the basis of portfolio size. तो चीजों को समझना है, ठीक है ना, किसी को देख के किसी के हिसाब से यहाँ पर ट्रेड नहीं करना, हर एक का वैल्यू अलग होती है, तो इसलिए सीखना बहुत जरूरी है। बिना सीखे तो यहाँ पर किसी का नहीं चला, ठीक है। So thank you so much, God bless.